मूर्ती को कुछ समय पहले खंडित कर दिया गया था प्रशासन और सभी लोगों से बात यहां हुई थी और नई मूर्ती की स्थापना की बात हुई थी और हमने दो महीने का समय तीन महीने का समय हम लोगों लिया था मूर्ती बनकर के आचुकी है आप लोगों का यह कहना है कि मूरती मनकर आ चुकी है तो इसकी पृतिस्ठा समय से हो जाए बने में जो भी समय लगा है वो लगा है मूर्ती वरतमान में यहां आ चुकी है अब हमने इसे कहा है कि 72 गंटे के अंदर इस भारत माता की मूरती की पृतिस्ठा इसको इस्थापित हम लोग करा देंगे यहीं इ 72 गंटे बोला है कोशिश करेंगे कि पहले हो जाए तोड़ी टेक्निकल चीज़ है यह किसको कैसे करा जाएगा उसमें कुछ इंजिनियर से भी आया ने पड़ेगी तो हम इसको जो समय सीमात टैकी गई उसका अंदर इस्तापित करा लेगी कि भारत माता की पृत्मा जब खंडित हुई थी तो आपने कहा था कि मैं इस दिसंबर में हम लगवाएंगे उन्होंने नहीं लगवाई जब मेरी भारत इंतापाटी की सरकार इस उत्तापरदेश में योगी जी की आई तो हमारा बरत जनम और अदगार है कि हिंदुस्तान की मठी में हमने जनम लिया है और हम भारत माता के पुत्र है उस भारत माता की पृत्मा को खंडित करने निम्त में जो लोग थे वो तो सलाकों के पीछे हैं लेकिन पृत्मा नहीं लगी यह मैंने आकरोस प्रिसासन को उत अरतालेश गंटी पहले दिया उसी परपेक्स में लग रही है और वो पूत जो भारत माता के पूत हैं उनकी बदोलत आज ये प्रतिमाई लगने जा रही है देखिए उपर दे सुरुवात हो गई है चटनी चालू हो गई है ना फेले उपर सेक्रिट इस तर पर हुआ फिर कमिशनली इस तर पर हो रहा है बागी नीचे भी इस तर पर होगा वही अधिकारी रुखेगा जो अपने मानस को बदलेगा जो 18 गंटे काम करेगा वही काम करे करेगा जागी काम जो गई होगा